How to recover delete mail from Gmail. Gmail ID से डिलीट मेल को कैसे रिकवर करें, आज की इस वीडियो में आप सभी लोग जानने वाले हो। How to recover permanent delete mail, आप लोग चाहते हो जो एसएमएस है दोस्तों यहाँ से आपका डिलीट हुआ है वो आपका काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट होने वाला है। एंड ऐसी स्थिति में सेम आप लोग भी चाहते हो उस एसएमएस को, उस मेल को गाइस यहाँ पे रिकवर करना, तो आप लोग सही वीडियो पे आए हो। सबसे पहले मैंने लाइव प्रूफ आपको डिलीट भी कर देता हूँ, वो भी परमानेंट के लिए डिलीट कर देता हूँ गाइस, यहाँ डिलीट कर देता हूँ। मैं यहाँ पे आया और यहाँ से भी देखने को एक ऑप्शन मिल जाएगा सिलेक्ट ऑल, एंड उसके बाद में यहाँ पे डिलीट परमानेंटली। तो दोस्तों यहाँ पे हमारा जो मेल होने वाला है, जो जीमेल के अंदर के मैसेजेस होने वाले हैं वो परमानेंट के लिए डिलीट हो चुके हैं, ठीक है। अब मैं आपके सामने लाइव प्रूफ दोस्तों यहाँ पे रिकवर करके दिखाऊंगा और कैसे आपको गाइस यहाँ पे रिकवर करना है वो चीज़ आप लोग जानने वाले हो, सीखने वाले हो, बिल्कुल नया तरीका हम आपको बताने वाला हूँ। ओके, तो सबसे पहला काम आपको ये करना है, यहाँ से डायरेक्टली आपको कट मारना है। कट मारने के बाद में आपको आना है अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन पे, ओपन करना है। गूगल ओपन करने के बाद में आपको यहाँ पे search dot com, help dot Google dot com search करने के बाद में कुछ इस प्रकार से आपको इंटरफेस देखने को मिलेगा। आपको नीचे साइड में आना है, आपको यूट्यूब के नीचे एक आपको जीमेल का ऑप्शन मिल जाएगा, उसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। आप क्लिक करने के बाद में नीचे की साइड में आना है, आपको यहाँ पे कई सारे ऑप्शन हैं मेरे भाई लोग अवेलेबल आपको देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। आपको यहाँ पे क्या करना है, यहीं पे आपको जो मेन काम है वो आपको यहीं पे करना पड़ेगा। आखिर ऐसी स्थिति में यहाँ पे आने के बाद में आपको कई सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे। आपको एक, एक ऑप्शंस मिल जाएगा फिक्स ये प्रॉब्लम, ठीक है, जीमेल मैसेजेस आर मिसिंग, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। इसके ऊपर जैसे ही मेरे वालों क्लिक करते हो कुछ इस प्रकार से आपको इंटरफेस देखने को मिलेगा। अब यहाँ पे अगर आपका एंड्रॉयड फ़ोन है तो एंड्रॉयड को सिलेक्ट करते रहना है, यदि आपका कंप्यूटर या फिर आईफोन आईपैड है तो उस चीज़ को सिलेक्ट करना है। अब उसके बाद में नीचे के साइड में फिर आपको जाना है स्क्रॉल डाउन करते हुए। जाने के बाद में आपको यहाँ पे कई सारे ऑप्शंस आपको अवेलेबल देखने को मिलेंगे, ठीक है मेरे दोस्तों। आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे एक ऑप्शंस मिल जाएगा जिसके ऊपर आपको क्लिक करना है। सिंपली क्या करना है, आपको यहाँ पे ईमेल देखने को मिल जाएंगे, फिर आपको थोड़ा नीचे की साइड में आना है। दोस्तों यहाँ पे एक ऑप्शंस मिल जाएगा most of find my email, आपको इस वाले ऑप्शंस पे क्लिक करना है। फिर कुछ इस प्रकार से इंटरफेस आएगा, नीचे की साइड में आना है, आपको कहीं ऑप्शंस मिलेंगे, ठीक है। आपको यहाँ पे क्या मिलेगा, आपको कहीं सारे ऑप्शंस अवेलेबल देखने को मिल जाएंगे। सबसे पहला काम आपको यहाँ पे ये करना है, आप सभी दोस्तों को यहाँ पे जैसे कि एक ये वी वगैरह वगैरह कई सारे पॉपुलर ऑप्शंस मिल जाएंगे। नीचे की साइड में आना है, यहाँ पे जो आपकी ईमेल आईडी गाइस यहाँ पे रिकवर होने वाली है। सबसे पहले गाइस यहाँ पे बताया गया चौबीस मंथ से लेके एक मंथ गाइस यहाँ पे जितना भी डिलीट जीमेल है ना वो आपका इजीली रिकवर हो जाएगा।
ओके फ्रेंड, आपको क्या करना है, आपको इस वाले ऑप्शंस पे क्लिक करना है। सबसे पहले यहाँ से अपने अकाउंट को चॉइस करना है। अब जो भी गाइस यहाँ पे आपके सामने एक न्यू इंटरफेस देखने को मिलेगा, यहाँ पे लिखा हुआ है gmail मैसेजेस रिकवर टूल्स। ये ऑफिशियली गाइस यहाँ पे गूगल खुद देता है कि जो gmail मैसेजेस रिकवर है गाइस आप लोग इजीली कर पाओगे। तो आपको यहाँ पे क्या करना है, आपको कंफर्म अभी नहीं करना है, आप लोग यहाँ से चेंज भी कर सकते हो मेल को, इसके ऊपर क्लिक करने के यहाँ से चेंज भी कर सकते हो। चलिए अभी हम लोग यहाँ से अपनी उसी ईमेल आईडी को सिलेक्ट कर लेता हूँ। को यहाँ से सिलेक्ट कर लिया, आप लोग स्विच भी कर सकते हो। उसके बाद में देख सकते हो आपकी ईमेल है वो आपको देखने को मिल जाएगी। अब इसके आपको मैसेजेस आपको डिलीट करना है, जो भी गाइस यहाँ पे परमानेंट डिलीट हुए हैं। आपको क्या करना है, कंफर्म का एक आपको ऑप्शन मिलेगा। ओके फ्रेंड, कंफर्म वाले ऑप्शंस पे क्लिक करना है। कुछ इस प्रकार से आपका काम कंप्लीट हो जाएगा। यहाँ पे लिखा हुआ है रिकवर रिजल्ट, आपको रिकवर रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। अब जो भी गाइस यहाँ पे आपके एसएमएस हैं गाइस, यहाँ पे मैसेजेस हैं जो मेल होने वाले हैं वो ठीक दोस्तों यहाँ पे 24 से लेके 48 घंटे में इजीली गाइस यहाँ पे रिकवर हो जाएंगे। ऑल राइट, आप लोग जैसे ही आके ऑफन करोगे आपको दोस्तों यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। ओके सो दैट उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया हो। वीडियो को लाइक करने के बाद में चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना है। मिलते हैं किसी न्यू वीडियो में। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत।